सो हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्लेटफॉर्म Target Semester में और आप सभी के अपने कोर्स सारथी में। एक ऐसी वीडियो है जो आपको सारथी के स्टूडेंट्स को भी मिलने वाली है और ये यूट्यूब पे भी पब्लिकली अवेलेबल है। सो, अब आप लोग कहेंगे सर ऐसा क्यों, क्यों कुछ वीडियोस सारथी में जा रही हैं, कुछ वीडियोस यूट्यूब पे जा रही हैं? तो भाई देखिए, कुछ बच्चे हैं जो डिमांड कर रहे हैं Target Semester पे भी न्यू वीडियोस की। ऑलरेडी Target Semester पे काफ़ी सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं, लेकिन कुछ नए वीडियो भी चाहते हैं स्टूडेंट्स, तो उन उसी कड़ी में आप लोगों को कुछ नए वीडियोस भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं। बट डोंट एक्सपेक्ट कि आपको सारे ही वीडियोस Target Semester के चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं, because मैं आपको बार बार बताता हूँ कि आपका सारथी कोर्स जो मात्र 399, जिसका प्राइस ओरिजिनली 349 रखा गया था, अब उसका प्राइस इंक्रीज हो गया, 399 में मिल रहा है आपके Target Gurukul ऐप पे। तो जो भी स्टूडेंट्स अभी तक सारथी ज्वाइन नहीं किया है, जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए Target Gurukul ऐप और ज्वाइन कर लीजिए सारथी को बिना किसी परेशानी के। और अगर परेशानी होती है आपको ज्वाइन करने में तो हमारा हेल्पलाइन नंबर आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और साथ ही साथ आपको WhatsApp Group भी मिल जाएगा। तो WhatsApp Group free of cost है, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए तो स्टूडेंट, आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 3। चैप्टर का नाम है qualities of a successful businessman, और ये चैप्टर नंबर 3 किस सब्जेक्ट का है? तो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का है। इसके पहले हमने चैप्टर 2 में बताया था, जो स्टूडेंट्स हमारे सारथी के उनकी एक लाइव क्लास हुई थी, उसमें मैंने बताया था कि एक बिजनेस को प्रमोट कैसे किया जाता है, एक बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले कौन-कौन सी एक्टिविटीज होती हैं और वो एक्टिविटीज कौन करता है, कैसे होता है, कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं जो आपको बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले बहुत ध्यान से देखने पड़ते हैं। So the third chapter is quality of successful businessman, यानी एक सफल व्यापारी के अंदर, एक सफल व्यवसायी के अंदर कौन-कौन सी गुण होने चाहिए, कौन-कौन सी खूबियां होनी चाहिए। तो सबसे पहली चीज, एक सफल व्यापारी फाइन टाइप ऑफ मैन होना चाहिए, यानी एक अच्छा इंसान होना चाहिए। अच्छा इंसान का मतलब क्या है? वो फिजिकली भी अच्छा हो, मेंटली भी अच्छा हो और मोरली भी अच्छा हो। फाइन टाइप ऑफ मैन का मतलब होता है कि ऐसा इंसान जिसकी सोच अच्छी हो, जिसकी सूरत अच्छी हो और जो मोरली अच्छा हो। मोरली यानी ऑनेस्ट हो, उसके अंदर इंटीग्रिटी हो, उसके अंदर कर्टसी हो, मतलब जो भी एक शिष्टता आचरण आप जिसको कहते हैं, वो सारी चीजें एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन के अंदर होती हैं, और यदि है तो डेफिनेटली वो बिजनेसमैन और भी ज्यादा आगे जाने वाला है। सेकेंड पॉइंट, फोरसाइट। फोरसाइट का मतलब क्या होता है? दूरदृष्टि, दूरगामी सोच। एक सफल व्यापारी और भी ज्यादा सफल तब हो सकता है जब उसकी सोच दूरगामी हो, जब वो आज की परिस्थितियों को देखते हुए आने वाले समय में क्या होने वाला है इसका आकलन करने की क्षमता रखता हो। तो फोरसाइट का मतलब होता है उस व्यक्ति के पास ये क्षमता होनी चाहिए कि वो आज को देख के कल का परिदृश्य क्या होने वाला है, कल का स्थिति क्या होने वाला है, उसका आकलन कर पाए।
Third point, firmness and courage. जो सक्सेसफुल बिजनेसमैन होता है वो अपने लिए गए डिसीजन पे हमेशा अडिग रहता है, अटल रहता है और उसके अंदर साहस भी रहती है। साहस का मतलब क्या है? मान लीजिए आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, then you know there are so many types of uncertainty and risk in your business. आपके बिजनेस में बहुत प्रकार की अनसर्टेनिटी होती है, रिस्क होती है, और उस अनसर्टेनिटी और रिस्क को आप कैसे डील करेंगे? If you have the courage, अगर आपके पास साहस होगी तभी आप उस अनिश्चितताओं से और उस जोखिम भरे माहौल से अपने आप को बाहर निकाल पाएंगे। सो फर्मनेस एंड करेज का मतलब यह कि एक बिजनेसमैन अडिग होना चाहिए, अटल होना चाहिए, उसने जो भी डिसाइड कर लिया है वो जो भी कर रहा है उसके प्रति, और उसके अंदर उसके बिजनेस में आने वाले सभी तरह के रिस्क और सभी तरह की अनसर्टेनिटी से निपटने का साहस भी होना चाहिए। ठीक, अगला हार्ड लेबर। एक बिजनेसमैन खुद हार्ड वर्किंग होना चाहिए, क्योंकि जो बिजनेसमैन होता है उसको देख के ही उसके एम्प्लॉयज मोटिवेट होते हैं, उसको देख के ही जो उसकी ऑडियंस होती है, जो उसका टारगेट कस्टमर होता है वो भी मोटिवेट होता है। जैसे मुकेश अंबानी साहब 18 घंटे, 16 घंटे, 20-20 घंटे काम करते हैं। So being a customer of Reliance product, हम उनकी रिस्पेक्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि वो व्यक्ति बड़ा हार्ड वर्किंग है, वो व्यक्ति बड़ा कठिन परिश्रमी है। इसके साथ साथ जब अगर मुकेश अंबानी 10 घंटे काम करेंगे, 15 घंटे काम करेंगे, तो उनके जो वर्कर्स हैं वो भी देखेंगे भाई कि हमारा मालिक इतने घंटे काम कर रहा है तो हमको भी उतने घंटे काम करना चाहिए। सो हार्ड लेबर। अगला, सर्विस फर्स्ट प्रॉफिट आफ्टरवर्ड्स। एक लाइन है हेनरी फोर्ड साहब की, the, uh, business, the main of a bus-, uh, main aim of a businessman is to provide the services first and profit next. मतलब एक बिजनेसमैन का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए कि पहले आप उसको सर्विस दें, पहले आप सामने वाले व्यक्ति को प्रोडक्ट दें, सर्विस दें और उसे अपने दिए गए प्रोडक्ट और सर्विस से संतुष्ट करें। उसके बाद ही आप उससे पैसा एक्सपेक्ट करें, लाभ कमाएं। ठीक है, तो पहले आपको क्या देनी है एज अ बिजनेसमैन? सर्विस देनी है, और सर्विस देने के बाद क्या कमाना है आपको? प्रॉफिट कमाना है। ठीक है, चलिए next one, principle and honesty. एक सफल उद्यमी, एक सफल बिजनेसमैन के पास अपना एक सिद्धांत होना चाहिए, उसके कुछ वसूल होने चाहिए, उसका अपना कुछ विचारधारा होना चाहिए, और वो व्यक्ति ऑनेस्ट होना चाहिए, ईमानदार होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपको अगर ऐसी कोई डील मिल रही है जिसमें सामने वाले व्यक्ति का नुकसान करके और आप बेईमानी से अपना फायदा कर रहे हैं, तो this is not a good characteristic of businessman. अगर आप एक अच्छे व्यापारी बनना चाहते हैं, एक अच्छे व्यवसायी बनना चाहते हैं, तो आपको ईमानदार रहना पड़ेगा। ईमानदार कैसे? रतन टाटा की तरह ईमानदार। रतन टाटा जी जो आज दुनिया में नहीं रहे, he was one of the best corporate leader I think, और इत-, इतना बड़ा कॉर्पोरेट लीडर कभी हिंदुस्तान में क्या पूरे विश्व में पैदा नहीं हो सकता है। जो रतन टाटा जी ने किया है वो कोई नहीं कर सकता है।
सो प्रिंसिपल एंड ऑनेस्टी का एक बेस्ट एग्जांपल है रतन टाटा जी। इनका खुद का अपना एक प्रिंसिपल था, पता है क्या प्रिंसिपल था इनका? इनका ये प्रिंसिपल था कि हमारा चाहे कितना भी नुकसान हो जाए, हमारा चाहे प्रॉफिट हो या ना हो, डज नॉट मैटर, लेकिन सोसाइटी का नुकसान नहीं होना चाहिए। ठीक है, दिस इज द प्रिंसिपल जो कि रतन टाटा साहब फॉलो करते थे अपने रेगुलर लाइफ में। गुड बिहेवियर, एक बिजनेसमैन का बिहेवियर अपने एम्प्लॉइज के प्रति, अपने कस्टमर्स के प्रति एरोगेंट नहीं होना चाहिए। जैसे आप कभी-कभी कुछ दुकानों पे जाते होंगे तो वहां के दुकानदार बड़े बदतमीजी से आपसे बात करते होंगे, थोड़ा उनका जो बात करने का तरीका होगा बड़ा कैजुअल होगा और बड़ा ही एग्रेसिव या एरोगेंट होगा। तो ऐसा बिहेवियर आपको नहीं रखना है। जब बिजनेसमैन आपको एक अच्छा व्यवहार रखना है, सामने वाले व्यक्ति से प्रेम पूर्वक बात करनी है, जो भी आपका ऑडियंस है, आपका कस्टमर है या फिर आपका जो एम्प्लॉय है, सबके साथ। डिसिप्लिन, अगर आप खुद डिसिप्लिन में नहीं रहेंगे तो आप अपने एम्प्लॉयज से डिसिप्लिन कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं? अगर मैं खुद डिसिप्लिन में ना रहूं, अगर मैं खुद क्लास में रोज समय से ना आऊं, तो मैं बच्चों से कैसे एक्सपेक्ट कर सकता हूं कि बच्चे हमारे क्लास में समय से आएंगे? तो डिसिप्लिन का मतलब होता है अनुशासन। तो एक व्यक्ति जो टीचर है, जो बिजनेसमैन है, चाहे कोई भी व्यक्ति, इवन विद्यार्थी भी, हर एक व्यक्ति के जीवन में अनुशासन का एक अपना महत्व होता है। और जो व्यक्ति अपने जीवन में अनुशासन को सुनिश्चित कर लेता है, निश्चित तौर पे उसका जीवन बहुत आगे जाता है। सो डिसिप्लिन का मतलब है अनुशासन, और अनुशासन भी आपको एज ए बिजनेसमैन बहुत अच्छा बना के रखना होता है, क्योंकि आपका डिसिप्लिन मोटिवेट योर एम्प्लॉइज, आपके एम्प्लॉइज को मोटिवेट करेगा आपकी तरफ बनने के लिए, आपकी तरह अनुशासित बनने के लिए। ठीक है, पोलाइटनेस, एक बिजनेसमैन पोलाइट होना चाहिए, हम्बल होना चाहिए, मतलब बड़ा विनम्र होना चाहिए। उसके अंदर कोई एरोगेंस, उसके अंदर कोई ऐसी चीज जो सामने वाले व्यक्ति को पसंद ना हो, वो नहीं होनी चाहिए। मतलब आपको विनम्र रहना है, अपनी जो भी बात कहनी है एरोगेंस से नहीं, विनम्रता से करना है, पोलाइटनेस से करना है, if you want to be a successful businessman. अगला, इंटेलिजेंस एंड अलर्टनेस। ये तो हो गए हमारे मोरल कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब एक बिजनेसमैन के अंदर कौन सी नैतिक खूबियां होनी चाहिए। लेकिन केवल नैतिक खूबियों से बिजनेस नहीं चल सकता है। बिजनेस चलाने के लिए बिजनेस का इंटेलिजेंस चाहिए होता है। सो, अगर आप एक बिजनेसमैन बनना चाहते हैं तो आपके पास बिजनेस की समझ होनी चाहिए। सो इंटेलिजेंस का मतलब है कि आप जो भी बिजनेस कर रहे हैं उस बिजनेस की पूरी समझ रखिए, उस बिजनेस में क्या चल रहा है, उस बिजनेस की ऑडियंस, उस बिजनेस का टारगेट कस्टमर आपसे क्या चाह रहा है, और साथ ही साथ आपके बिजनेस में कौन-कौन से कॉम्पिटिटर्स हैं, आपके बिजनेस के प्रोडक्ट में कितने, अ, इन्हेंसमेंट की जरूरत है, कितना उसको बेहतरीन बना, बना सकते हैं आप। ये सारी चीजें भी जरूरी होती है एक बिजनेसमैन के अंदर। साथ ही साथ अलर्टनेस, अलर्टनेस मतलब चौकन्ना रहिए, हमेशा अलर्ट रहिए। बिजनेस में बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे मान लीजिए कोविड नाइन्टीन आया, जिनको, जिन बिजनेसमैन को पता था कि कोविड नाइन्टीन हिंदुस्तान तक पहुंच सकता है, जिनका फोरसाइटनेस था, जिनका दूरगामी सोच था, वो बिजनेसमैन पहले ही अपने सारे बिजनेस को ऑनलाइन शिफ्ट कर दिए थे और उनका कुछ नुकसान नहीं हुआ। हुआ भी तो बहुत कम नुकसान हुआ। लेकिन जो बिजनेसमैन ये मान लिए थे कि कोविड नाइन्टीन हिंदुस्तान पहुंच ही नहीं सकता है, उनका बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। क्यों? क्योंकि वो अलर्ट नहीं थे आने वाले रिस्क के लिए, आने वाली अनसर्टिनिटी के लिए। So you have to be very alert, आपको अलर्ट होना पड़ता है। अगर आप अपने बिजनेस में हमेशा सक्सेस को देखना चाहते हैं, हमेशा ग्रोथ को देखना चाहते हैं, कभी अपने बिजनेस में लॉस को या फिर अपने बिजनेस में आए हुए डाउनफॉल को नहीं देखना चाहते हैं, तो उस केस में आपको अलर्ट रहना पड़ेगा, सारे सिचुएशंस के लिए अपने आप को तैयार रखना होगा। अगला, value of time. Time is money, समय ही तो पैसा होता है और एक बिजनेसमैन को अपने समय की कीमत समझनी होगी। अगर आप एक सफल बिजनेसमैन बनना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपके समय की कीमत कितनी है और आप कितना समय गंवा रहे हैं किस चीज पे, कितना समय इन्वेस्ट कर रहे हैं आप किस चीज पे। You should be very well known. ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक, क्या ये बिजनेस की जो क्वालिटीज हैं, बिजनेसमैन की जो क्वालिटीज हैं, वो एक व्यक्ति अपने अंदर अक्वायर कर सकता है? तो बिल्कुल कर सकता है, लेकिन कुछ ऐसी क्वालिटीज होती हैं जो बाय गॉड गिफ्ट के रूप में होती हैं, मतलब भगवान ने एक गिफ्ट के रूप में कुछ लोगों को दिया होता है। मतलब कहते हैं ना कि खून में है बिजनेस इसके, जैसे मुकेश अंबानी साहब, अग्रवाल लोग, जायसवाल लोग, बर्नवाल लोग, जितने भी ये लोग बनिया लोग हैं, इनके पास पहले से ही, इनके खून में ही ऐसा लगता है कि बिजनेस के आइडियाज भरे हैं, इनके खून में ही बिजनेस बसा हुआ है। तो इनको कुछ ज्यादा सीखने की जरूरत नहीं पड़ती है, पहले से ही जानते हैं। और अच्छा, एक चीज और होता है कि इनके परिवार में माहौल भी ऐसा होता है कि देख देख के सीख जाते हैं। बट हम लोग जो हमारी तरह साधारण जन है, हमको बिजनेस का ज्ञान नहीं होता है। तो क्या हम कभी बिजनेसमैन नहीं बन सकते हैं, सक्सेसफुल बिजनेसमैन नहीं बन सकते? बिल्कुल बन सकते हैं, क्यों नहीं बन सकते हैं? लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा, हमें शिक्षा प्राप्त करनी पड़ेगी। और इस शिक्षा और इस ट्रेनिंग के थ्रू, जैसे आपको मैं आज क्या दे रहा हूँ, शिक्षा दे रहा हूँ, कल आप किसी एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम को करेंगे, ईडीपी जिसको कहते हैं शॉर्ट में, तो आपको वहाँ पे ट्रेनिंग दी जाएगी बाकायदा कि एक बिजनेसमैन की लाइफ कैसी होती है, एक बिजनेसमैन कैसे सोचता है, कैसे उठता है, कैसे बैठता है, कैसे रहता है, कैसे बात करता है, ये सब कुछ की ट्रेनिंग दी जाती है। एक प्रोग्राम होता है एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम, कुछ कोर्सेज भी होते हैं इस पे। सो, क्या बिजनेसमैन की क्वालिटीज एक साधारण व्यक्ति के अंदर हो सकती हैं? बिल्कुल हो सकती हैं। उसके लिए उस साधारण व्यक्ति को उस बिजनेस की शिक्षा प्राप्त करनी होगी, उसके लिए उस साधारण व्यक्ति को ट्रेनिंग लेनी होगी, प्रशिक्षण लेना होगा। तो ये भी तरीका है। और एक तरीका होता है कि भगवान आपको पहले से ही सब कुछ आपके थाली में परोस के दिए हुए हैं, आपके खून में है बिजनेस। सो बिजनेस की क्वालिटीज कुछ गॉड गिफ्टेड होती हैं और कुछ एक व्यक्ति एजुकेशन और ट्रेनिंग के थ्रू एक्वायर करता है, ठीक है। तो दोनों ही चीजें होती हैं। तो मेरा क्वेश्चन क्या था कि क्या बिजनेस की क्वालिटीज एक व्यक्ति के अंदर अक्वायर की जा सकती हैं? तो बिल्कुल की जा सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Next topic, some successful businessman. कुछ आ, सफल बिजनेसमैन की यहाँ पे आ, नाम दिए गए हैं आपके बुक में। पहला है जमशेद जी टाटा का नाम, दूसरा है घनश्याम दास बिरला जी का नाम और तीसरा है धीरूभाई अंबानी साहब का नाम। इन तीनों ही व्यक्तियों ने अपने जीवन में बहुत संघर्ष किया। अगर मैं स्पेशली बात करूं जमशेद जी टाटा का नाम, तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है टाटा कंपनी को और ये टाटा कंपनी के फाउंडर हैं। इन्होंने ही टाटा कंपनी की स्थापना की थी। और जमशेद जी टाटा का स्ट्रगल, क्या स्ट्रगल था उनका। और कहते हैं ना कि कुछ लोगों के खून में ही बिजनेस होता है, तो इनके खून में ही बिजनेस था। इनको बिजनेस की प्रॉब्लम से डील करना पहले से ही आता था। इन्होंने कोई पढ़ाई नहीं की थी बहुत बड़ी, जैसे आप एमबीए करते हैं, सीए करते हैं, सीएस करते हैं कि आपको बिजनेस का ज्ञान हो, इन्होंने कुछ नहीं किया था। बट इवन आफ्टर दैट इनके पास इतना नॉलेज था कि इनके अंडर बहुत सारे चार्टेड अकाउंटेंट्स, एमबीएस काम करते थे एक समय पे। और आज तो इनकी कंपनी में पता नहीं कितने हजारों एमबीएज और चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, कंपनी सेक्रेटरीज काम करते होंगे। Second point, Ghanshyam Das Birla, Birla company, आपने नाम सुना होगा, बिरला का सीमेंट भी आता था पहले। ये जो घनश्याम दास बिरला थे, इस बिरला कंपनी के फाउंडर थे। इन्होंने इस बिरला कंपनी की स्थापना की थी। और घनश्याम दास बिरला साहब ने क्या स्ट्रगल किया, इन्होंने जो स्ट्रगल किया इसका फायदा आज कुमार मंगलम बिरला जी को हो रहा है। एक बना बनाया बिजनेस इन्होंने अपने बेटे को सौंपा, लेकिन ऐसा नहीं है कि बेटे ने उस बिजनेस को कुछ ग्रोथ लेवल पे नहीं पहुंचाया, बिल्कुल पहुंचाया। अब देखिए, एक संयोग हुआ कुमार मंगलम बिरला जी के साथ। कुमार मंगलम बिरला जी क्योंकि घनश्याम दास बिरला जी के पुत्र थे, तो इनके अंदर पहले से इनहेरिटेड क्वालिटीज थी बिजनेसमैन की, लेकिन साथ ही साथ ये सारी क्वालिटीज होने के बाद भी इन्होंने सीए कंप्लीट किया। एक अंदर की बात आपको बताता हूं, Kumar Mangalam Birla is a qualified chartered accountant. वो एक क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट है और वो आज भी कहते हैं कि ठीक है कि कुछ लोगों के अंदर इनहेरिटेड क्वालिटीज होती हैं बिजनेस की, मेरे अंदर भी थी, लेकिन जो क्वालिटीज मैंने सीए कोर्स में सीखी, जो प्रॉब्लम से डील करना मैंने सीखा, जो अपने फेलियर से डील करना मैंने सीखा, जो ट्रेनिंग यहाँ पे लिया, वास्तव में इस ट्रेनिंग की बदौलत मैंने बिरला कंपनी को और आगे पहुंचाया। सो, अगर ऐसा हो कि आपके अंदर पहले से बिजनेस की क्वालिटीज हो और साथ ही साथ आप किसी ऐसे प्रोफेशनल कोर्स को कर लेते हैं या फिर एमबीए कर लेते हैं, तो आपके अंदर वो जो क्वालिटीज है वो दोगुनी हो जाती है, ठीक है।
आजकल तो जो ये परिवार के लोग होते हैं बड़े बड़े रईस खानदान के लोग, वो अपने बच्चों को इंजीनियरिंग और नीट आईआईटी के लिए नहीं भेजते। वो जो होशियार होता है, जिसको पता होता है कि मुझे अपना बिज़नेस नेक्स्ट जनरेशन नेक्स्ट जनरेशन तक कंटिन्यू करना है तो वो क्या करता है, वो व्यक्ति अपने बच्चों को एमबीए कराता है या फिर अपने बच्चों को सीए कराता है। अब सीए तो सबके बस की बात नहीं है, क्योंकि अमीर घर के बच्चे हैं तो सीए में पता है मेहनत बहुत होती है और इन्वायरमेंट आपको खुद से ही डिसाइड करना पड़ता है, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। सो, आजकल जो बड़े बड़े बिजनेसमैन है ना, वो अपने बच्चों को एमबीए जरूर कराते हैं, क्योंकि इनको पता है कि भाई हमारा बेटा at the end of the day किसी कंपनी में काम करने तो जाने वाला नहीं, क्योंकि खुद की कंपनी इतनी बड़ी है। अगला, Dhirubhai Ambani, founder of Reliance company, एक ऐसा व्यक्ति जो मात्र पचास रुपए की सैलरी लेकर एक पेट्रोल पंप पे पेट्रोल भरने का काम करता था, और उस पचास शायद सौ रुपए थी उनकी सैलरी, उस सौ रुपए में से पचास रुपए वो रोज जाके ताज होटल में कॉफी पी लिया करते थे। सौ रुपए में से पचास रुपए की महीने की उनकी सैलरी लगभग तीन हजार की थी, और सौ में से पचास रुपए क्या करते थे? चाय। कहाँ? ताज होटल। अब उस समय के जमाने में जो व्यक्ति सोचिए सौ रुपए कमाता है, उसमें से पचास रुपए का तो वो केवल चाय पी जाता है। और भाई ये चाय, ये पचास रुपए में उस समय पे ये व्यक्ति अगर घर पे चाहे तो पाँच सौ बार चाय पी सकते थे, क्योंकि उस समय पचास रुपए की कीमत थी बहुत ज़्यादा। आज की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, नाइन्टीज़ की बात कर रहा हूँ, उन्नीसवीं शताब्दी की बात कर रहा हूँ। क्यों ऐसा करते थे? तो धीरू भाई अंबानी साहब से बाद में जब पूछा गया कि भाई आपकी सैलरी जब सौ रुपए थी, आपको पता था, और घर चलाने के लिए घर में आपके बच्चे थे, मुकेश अंबानी साहब थे, अनिल अंबानी साहब थे, उनकी पत्नी थी, तो आप क्यों इस पाँच पचास सौ रुपये में से पचास रुपये आप कॉफ़ी पी जाते थे, चाय पी जाते थे इतने बड़े होटल में जाके? तो उन्होंने कहा कि मैं वहाँ चाय पीने नहीं जाता हूँ, मैं वहाँ लोगों को सुनने जाता हूँ, क्योंकि ताज होटल में बड़े बड़े बिजनेसमैन, बिलीनियर्स, मिलीनियर्स आते हैं। मैं ये जानने के लिए बड़ा उत्सुक हूँ कि वो बातें क्या करते हैं, क्योंकि जो साधारण जन होते हैं, जो साधारण लोग होते हैं, साधारण परिवार होता है, उसमें एक दूसरे की बुराई करना, समाज में क्या चल रहा है, घर में क्या चल रहा है, स्कूल में क्या चल रहा है, बस यही बातें होती हैं। इसीलिए शायद हम इस सर्कल में फंसे हुए हैं। अब मैं इस सर्कल से निकलना चाहता था, इसीलिए मैं जाके चाय पीता था और चाय पीने के बहाने मैं लोगों को सुनता था। मेरा पूरा ध्यान लोगों को सुनने पे होता था, ना कि पचास रुपए की चाय पे। और यही यही इनकी लिसनिंग एबिलिटी, इनकी सुनने की क्षमता इनको क्या बनाई? हिंदुस्तान की टॉप मोस्ट कंपनी रिलायंस, जिसके आगे कोई नहीं खड़ा हो सकता है। टाटा कंपनी इससे भी बेहतर है, लेकिन टाटा कंपनी क्योंकि चैरिटी पे ज़्यादा काम करती थी तो उस पर रतन टाटा जी का रिचेस्ट मैन ऑफ इंडिया में नाम नहीं आता है।
वो चाहे तो धीरू भाई मुकेश अंबानी, गौतम अडानी सबको पीछे कर सकते थे, लेकिन फिर भी अगर मैं देखूँ एक तरह से स्ट्रेंथ और वेल्थ के बेसिस पे तो सबसे ज़्यादा वेल्थ आज जिस कंपनी के पास है, जिस फाउंडर, जिस कंपनी के सीईओ के पास है, वो कौन है? मुकेश अंबानी साहब, the richest man in India. So Dhirubhai Ambani साहब ने इस रिलायंस का सपना देखा था और रिलायंस का सपना एक नेक्स्ट लेवल तक पहुंचाने का काम किसने किया? किसने किया? मुकेश अंबानी साहब ने। अब देखिए, रिलायंस तो बन गया था धीरूभाई अंबानी साहब के माध्यम से, लेकिन जब धीरूभाई अंबानी साहब दुनिया छोड़ के चले गए, हर व्यक्ति को दुनिया छोड़ के एक ना एक दिन जाना है, जब वो दुनिया छोड़ के चले गए तो रिलायंस के दो टुकड़े हुए। देखिए यहाँ पे कितना इंपॉर्टेंट चीज काम आपको मैं बता रहा हूँ। रिलायंस के दो टुकड़े हुए, एक टुकड़ा अनिल अंबानी साहब के हाथ में दे दिया गया और एक टुकड़ा मुकेश अंबानी साहब के हाथ में दे दिया गया। अनिल अंबानी, इनका नाम भी लोग आप लोग नहीं जानते होंगे, मुकेश अंबानी का नाम तो हर व्यक्ति लगभग दिन में दो तीन बार ले ही लेता है। अगर कोई व्यक्ति कोई बड़ी चीज़ की डिमांड करता है तो कहते हैं मुकेश अंबानी हो गया, मुकेश अंबानी के खानदान के हो गया कि इतनी बड़ी चीज़ मांग रहे हो। सो, अनिल अंबानी का नाम आप लोग नहीं जानते होंगे। अनिल अंबानी क्या थे? इनके पुत्र थे, सुपुत्र थे धीरूभाई अंबानी साहब के। इनको भी रिलायंस की आधी एसेट्स दी गई थी और इनको भी आधी एसेट्स दी गई थी, आधी संपत्ति दी गई थी। लेकिन इन्होंने अपना बिजनेस डुबा दिया और इन्होंने अपना बिजनेस इतना आगे किया, इतना आगे किया कि इनके आगे कोई कंपनी आज खड़ी नहीं हो पा रही। और हर बिजनेस में आज रिलायंस just because of Mukesh Ambani. तो आपके पास चाहे कितना भी पैसा हो, अगर आपके पास वो सक्सेसफुल बिजनेसमैन की क्वालिटीज नहीं होंगी, अगर आपके पास बिजनेस की समझ नहीं होगी, परख नहीं होगी, तो आप गलतियां करेंगे और आप एक अच्छे खासे बिजनेस को भी डुबा देंगे। ठीक है, तो it is very important before starting a business you should have knowledge about business. तो इंटेलिजेंस एंड अलर्टनेस की मैंने यहाँ पे बात की थी, तो आपके पास इंटेलिजेंस जरूर होना चाहिए बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए, और अलर्ट रहिए बिजनेस जब आप कर रहे हैं तो, कि बिजनेस में कौन-कौन सी अनसर्टिनिटी हो सकती है, कौन-कौन सी रिस्क हो सकती है, सबके लिए आप तैयार रहिए। दैट्स इट दोस्तों, ये था आज का आपका लेक्चर। और एक चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ आज, आपकी जो ऑफलाइन क्लासेस हैं वो भी आपकी मोहद्दीपुर में स्टार्ट हो गई हैं। मोहद्दीपुर मार्केट में रेडिएशन ब्लू के सामने, जो गोरखपुर की आई थिंक सबसे बड़ी बिल्डिंग है रेडिएशन ब्लू, इसी के सामने हमारी क्लासेस अभी एक गली है, लगभग 50, हाँ, गरिमा हॉस्पिटल की गली में लगभग 50 से 60 मीटर, मतलब 50 से 60 कदम आपको चलना होगा। और यहाँ पे आपका कोचिंग जो है बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर का, बीकॉम थर्ड सेमेस्टर का, और साथ ही साथ सी एस ई टी का, और क्लास ट्वेल्थ कॉमर्स की भी क्लासेस चल रही हैं। अगर आपका कोई क्लासमेट हो, आपका कोई जूनियर हो जो क्लास ट्वेल्थ में पढ़ता है, या फिर जिसको सी एस करना है, सी एस का जो सी एस फाउंडेशन सबसे पहला लेवल होता है, company secretary executive entrance test, इसकी भी तैयारी हो रही है बीकॉम थर्ड सेमेस्टर। अगर आपका कोई सीनियर है तो आप उसको रिकमेंड कर सकते हैं। बाकी बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर की भी क्लासेज यहाँ पे चल रही हैं।
सो आप लोग Contact कर सकते हैं हमारे हेल्पलाइन नंबर पे। हमारा जो मैप पे लोकेशन भी दे दिया गया है, अगर आप चाहें तो विजिट कर सकते हैं ऑफलाइन क्लास। ऑफलाइन क्लास में क्या होता है डिफरेंस, तो डिफरेंस की अगर मैं बात करूं तो ऑनलाइन में आप कितने ईमानदार हैं आप जानते हैं, आप कितना पढ़ रहे हैं आप जानते हैं, लेकिन ऑफलाइन में आने के बाद आपकी एक डिसिप्लिन बन जाती है कि आपको पढ़ना ही है आज, आपको जाना ही है आज। लाइव क्लास अटेंड करना ना अटेंड करना ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। So it is very important to join offline classes to make yourself very alert. अपने आप को चौकन्ना रखने के लिए, अपने आप को डिसिप्लिन रखने के लिए बड़ा जरूरी है। सो स्टूडेंट, ये थी आज की क्लास। कैसी लगी क्लास कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और कौन-कौन ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहता है ये भी बताइएगा। और जो ऑफलाइन ज्वाइन नहीं कर सकता है, बहुत दूर रहता है, उसके लिए हमारी ऑनलाइन कोर्सेज भी चल रहे हैं। Sarthi for BCom first semester just at 399। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास में।